नमस्कार। आज मैं अपने इस वीडियो में चर्चा करने जा रहा हूँ कि बच्चों को पढ़ाई में और परीक्षा दिलवाते समय हम लोग कभी-कभी गलत रास्ते को अख्तियार करते हैं, उनको चीट करवाते हैं, उनको गलत तरीके से न एग्जामिनेशन देने के लिए प्रेरित करते हैं, उसमें हेल्प भी करते हैं। क्या ऐसा गलत रास्ता बच्चों को हम अपनाने के लिए प्रेरित कर क्या वो सचमुच में उनकी मदद करते हैं? यह एक बहुत बड़ा विचारणीय प्रश्न है। हमारे नज़रों में ऐसा चीटिंग करवा करके एग्जामिनेशन में बच्चों को हम मदद नहीं करते हैं, इससे उनका करियर खराब होता है। पहले तो चीटिंग कराने करने की जिस बच्चे की आदत पड़ जाती है वो हर परीक्षा में कुछ गलत रास्ता ही अपनाने का सोचता है। वो कभी पढ़ाई करने का सोचता ही नहीं है, कभी याद करने का सोचता ही नहीं, कभी जीवन में कभी भी प्रगति के जब वो रास्ते आएंगे उसकी ये आदत उसको उसी रास्ते पर ले जाएगी। दुनिया में किसी भी प्रगति रास्ते पर जाने के लिए मेहनत करने की ज़रूरत पड़ती है, उसमें इंटरप्राइजिंग नेचर अपने को बनाना पड़ता है, त्याग करना पड़ता है। अब जहाँ त्याग करने की बात होगी, जहाँ इंटरप्राइजिंग नेचर बनने की बात होगी, जहाँ पर कर्म करने की बात होगी, वहाँ पर गलत रास्ता के बारे में वो सोचना चालू करेगा। वो मेहनत से अपने काबिलियत पर अपने योग्यता को बढ़ाने के लिए कभी वो प्रयास नहीं करेगा, क्योंकि उसकी गलत आदत बचपन से पड़ जाती है कि कोई ना कोई गलत रास्ता अपना करके ही आगे बढ़ा जा सकता है। लेकिन गलत रास्ता अपना करके कितने लोग आज तक आगे बढ़े, एक भी है, ये भी एक विचारणीय प्रश्न है। क्योंकि गलत रास्ता अपना करके कोई आगे बढ़ जाता है तो वो एक जो प्रेरणा का कारण बनता है। हमारी नज़रों में गलत रास्ता अपना करके भी कुछ लोग शायद संभव तो आगे बढ़ जाते होंगे, हालांकि उनके जीवन बड़ा दुखदाई होते हैं, कभी अच्छे से सो नहीं पाते, उनको हमेशा चिंता सताती है कभी कुछ हो जाएगा, वो अकेले कहीं घूम नहीं जाते, घूम नहीं पाते हैं, उनको हमेशा डर सताता है, गलत रास्ते का गलत परिणाम होने की उनके भय सताते रहता है। उनको ये भावना इतना परेशान करती है कि वो संभवतः उनका जीवन बड़ा दुखदाई होता है। और ऐसे लोगों की संख्या भी हार्डली दस परसेंट संभवतः होगी। नाइन्टी परसेंट आदमी कम या ज़्यादा अपने परिश्रम के अनुसार, अपने कर्तव्य के अनुसार, अपने इंटरप्राइजिंग नेचर के अनुसार ही आगे बढ़ते हैं या नहीं बढ़ते हैं। मैं देखा हूँ और आप सभी जानते होंगे कि परीक्षा में जब परीक्षा देते समय बच्चों को चीट कराने के लिए गार्जियन भी बहुत बार प्रयास करते हैं। एक बच्चे की कहानी मैं बताता हूँ कि उसके गार्जियन जो है बच्चे चीट कराने के लिए परीक्षा में बहुत प्रयास करते हैं, पहले रात रात भर चीट बनाते हैं, लेकिन रात भर पढ़ते नहीं। और बच्चा जो है पढ़ता तो बिल्कुल नहीं, वो तो सिर्फ गार्जियन को बोलता है चीट तैयार कर दीजिए, चीट तैयार कर दीजिए, परीक्षा हमारी देनी है। गार्जियन पर उसकी डिपेंडेंसी बढ़ जाती है, उसका नॉलेज, परीक्षा में कुछ अच्छा करने की तमन्ना बिल्कुल मर जाती है। और वो ऐसे विद्यार्थी जो हैं सिर्फ जो है पास मार्क के लिए फाइट करते हैं, पास मार्क हो जाता है तो वो बहुत बड़ा अचीवमेंट प्राप्त करते हैं। अब सोचिए कि हर समय सफलता मिलती भी नहीं, वो कई विषय में फेल भी हो जाते हैं, कई बार पास मार्क से मुश्किल से पास भी हो जाते हैं। ऐसे विद्यार्थी जीवन में क्या कर सकते हैं? कहीं भी वो सफलता प्राप्त नहीं करते हैं, कर सकते हैं, क्योंकि इस हालत में उनको हमेशा नीचे बॉटम लेवल की ही प्राप्ति होगी। ऐसे बच्चों का मैं एग्जाम्पल जानता हूँ जो जीवन में उनके जीवन बड़ा दुखदाई हुआ। वो अपने वयस्क होने पर, बड़े होने पर, शादी ब्याह होने पर वो मुश्किल से अपना जीवन पेट चला पाते हैं। छोटे से छोटे निम्न स्तर के या एम्प्लॉय बनते हैं या निम्न स्तर के बिजनेस करते हैं। वो कभी उनके इच्छा शक्ति, सोचने की इच्छा शक्ति और आगे बढ़ने की तमन्ना बिल्कुल मर जाती है। ऐसे लोग को गार्जियन को फ्रस्ट्रेट करना चाहिए, गार्जियन को चीट नहीं करना चाहिए। अगर बच्चा फेल करता है तो फेल करने दीजिए, और वो अगर एक साल रुक जाता है तो रुकने दीजिए, लेकिन जो कुछ भी करता है उसके अपने दम पर करना चाहिए, लेकिन गलत रास्ते में गार्जियन को मदद नहीं करनी चाहिए। मैं एग्जाम्पल बता देता हूँ, शिव खेरा को कौन नहीं जानता है। यू कैन विन के राइटर, इंटरनेशनल राइटर, इंडिया में उनकी किताब या इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म में उनकी किताब बेस्ट सेलर किताब हुई। वो एक लेक्चर देने के लिए संभवतः जैसा मैं सुनता हूँ कि कोई दो दो लाख रुपए, ढाई ढाई लाख रुपए भी लेते हैं। वो इतने जो है इंटरनेशनल लेवल के इंडिया फेम के इतने बड़े वक्ता, लेक्चरर और ज्ञान देने वाले वो बन गए आकि उनका डिमांड बहुत ज़्यादा है। उनकी कहानी, अपने कहानी उन्होंने शेयर किया है कि वो दसवीं क्लास में वो बैक बेंचर थे, वो पीछे बैठा करते थे, परीक्षा शिक्षक से डरते थे, शिक्षक कुछ पूछ न दे। शिक्षक भी आते आते पहले उनको बेंच पर खड़ा कर देते, खड़े हो जाओ। ये बोलते थे कि सर हमको क्यों खड़ा किया, अभी तो हमने कोई गलती की नहीं है। नहीं नहीं, तुम तो गलती करोगे ही, अच्छा तो करोगे नहीं, कुछ बता भी नहीं पाओगे, और खड़ा कर देते थे। बहुत बार उनको पनिशमेंट भी दिया जाता था।
एक बार वो दसवीं क्लास में इसी प्रकार, इसी नेचर कारण वो फेल हो गए। फेल जब हो गए दसवीं क्लास में, तब अपनी वो माँ से बोले कि माँ, मैं फेल हो गया हूँ और मुझे दूसरे स्कूल में नाम लिखवा दो और अगले क्लास में नाम लिखवा दो किसी तरह से, ताकि मैं आगे पढ़ सकूँ। माँ ने बोला कि नहीं, दूसरे स्कूल में नाम नहीं लिखाएगा और आगे आगे क्लास में भी नाम नहीं लिखाएगा और अपने क्लास में ही, अपने स्कूल में ही और छोटे क्लास के बच्चों के साथ पढ़ना पड़ेगा। गलती तुमने किया है, तुमको भुगतना है। तुमने इस पूरे परिस्थिति को बिगाड़ के रखा है, ख़राब किया है। ख़राब करने के जिम्मेवार तुम हो। और मैं अपने पहले भी इसका वर्णन कर चुका हूँ कि पढ़ाई करना या बच्चों को पढ़ाई कराना, जीवन में उन्नति करना या कराना, दोनों का समान कर्तव्य है। मैंने बच्चों का भी उतना ही कर्तव्य है जितना गार्जियन का कर्तव्य है। गार्जियन का कर्तव्य है उसको फैसिलिटी प्रभावित करना, किताब देना, कॉपी देना, सिचुएशन इंफ्रास्ट्रक्चर देना, ताकि वो जीवन में आगे बढ़ सके अपने दम पर। उसको आगे बढ़ने के लिए अगर कुछ मदद करने की ज़रूरत है, वो मदद करना है, लेकिन उसको गलत तरीका अपनाना नहीं चाहिए। तो उनके माँ ने उसी क्लास में बच उनको शिव खेरा को रिपीट करने के लिए बोला और उन्होंने रिपीट किया भी, और रिपीट करने के बाद फिर वो कभी फेल नहीं हुए, फिर आगे बढ़ते गए, बढ़ते बढ़ते आज जो है उनकी किताब लिखी हुई यू कैन विन किताब बेस्ट सेलर बुक हुई। और एक अभी अपने इंडिया के एक प्रख्यात प्रवक्ता हैं और उनका डिमांड इतना ज़्यादा है कि उनको संभवतः सभी प्रबुद्धजन उनके बारे में जानते भी होंगे। ये शिव खेरा की कहानी है। इसलिए मैं ये बोलना चाहता हूँ, ये गलत तरीका बच्चों को अपनाने के लिए कभी प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए और वो अगर सफ़र करते हैं, सफ़र करना देना चाहिए। वो एक बार सफ़र करेगा, दो बार सफ़र करेगा, लेकिन अपने बलबूते पर आगे बढ़ने की उसकी तमन्ना, इच्छा शक्ति पैदा होगी। वो Enterprising नेचर का एक अच्छा नागरिक बनेगा और जीवन में इस तरह उन्नति करेगा और इस तरह उन्नति करने में उसकी जो है आप मदद कर पाएंगे। लेकिन गलत तरीके से उसको मदद करके उसकी उन्नति में बाधक होंगे और उसके जीवन को ख़राब करने में आप सहायक होंगे। इसलिए गार्जियन को किसी बच्चे को गलत तरीका अपनाने के लिए कभी भी प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए। <clears throat> मैं मैं एक अपना एग्जाम्पल दे देता हूँ, जिसको मैं स्वयं गवाह हूँ। हमारी एक बच्ची एक बार होमवर्क नहीं की। वो माँ से बोली कि पिताजी को बोल दीजिए कि अप्लीकेशन बना देंगे कि मैं बीमार थी, होमवर्क नहीं कर पाई। तो उसकी माँ ने हमारे पास अप्रोच किया कि एक अप्लीकेशन बना दीजिए, नहीं तो उसकी कितनी कमज़ोर है और वो जो है उसकी मैडम मारेंगी, वो इतनी कमज़ोर है कि मार सह नहीं पाएगी, तो ये मदद करिए। मैंने उसको बोला कि नहीं, तुम्हारी गलती के लिए मैं झूठ क्यों लिखूं, मुझे झूठ क्यों बोलना चाहिए। अगर गलती की है, होमवर्क नहीं की है, तो मैडम को भी मारना चाहिए और अगर एक गलती की है तो इसको भी पिटाना चाहिए, दोनों अपना काम काम करें। और मैं ये समर्थक हूँ कि गार्जियन छोटे मोटे अगर दंड दे करके बच्चों को आगे बढ़ाने में मदद करते हैं तो ये दंड अपराध में नहीं लिया जाना चाहिए। हालांकि बच्चों को दंड देना अपराध माना गया है, लेकिन उसके भविष्य की चिंता करते हुए छोटे मोटे पनिशमेंट दिया जा सकता है बच्चों को, ताकि उनकी उन्नति हो सके। इन्हीं कुछ शब्दों के साथ मैं अपने इस वीडियो को समाप्त कर रहा हूं और आप लोगों से नम्र निवेदन है कि इसको लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मेरी बातें पहुंच सके और लोग लाभान्वित हो सके। इसी के साथ thank you very much. जय हिंद, जय भारत।